दोस्तो बिग बॉस ओडिडी के लाइफ फीड में घर के अंदर इस समय फुकरा इंसान चुप होने का नाम तक नहीं ले रहे हैं और वो लगातार रोते ही जा रहे हैं जी हैं दोस्तो आपने बिल्कुल सही सुना उनकी आंखों से लगातार आंसो छलक रहे हैं और ऐसा इसलिए है क्योंकि वो अपनी ममी को काफे मिस कर रहे हैं और अपनी ममी को मिस करते हुए फुकरा इंसान की आंखों से एक आएक आंसो छलकने लगे इस दुरह दोस्तो यहाँ पर मनिशा रानी ने चुप करवाने की कौसिस की लेकिन मनिशा रानी को फुकरा इंसान के रहे हैं कि यार कब आएंगे यार मिरसे अपनी और आंतजार ममी कब आएंगे आखिर जिसके बाद यहाँ पर मनिशा रानी समझा रही है कि बावु ऐसा मत कर यार अभीशेक ऐसे तू रोएगा फिर तो तेरे emotion यहीं खतम हो जाएंगे थोड़े emotion थोड़े आंसो बचा कर रख तेरे गरवाले भी तो आने वाले हैं उनके लिए तो बचा कर रख ऐसे कि तू रोते ही रहेगा क्या लेकिन दोस्तो यहां पर फुकरा इंसान चुप होने का नाम नहीं ले रहे है और वो काफी ज़्यदा emotional हो चुके हैं वहीं दूसरी और Elvis यालो तो इतने ज़्यदा बेचैन हो उठे हैं कि वो तो garden area को छोड़ने तक का नाम नहीं ले रहे है जियां दोस्तो जब भी गर के बाहर किसी गारी की आवाज आती है तो उनको लगता है कि इस बार कोई आया तीन बार अब तक वो कह चुके हैं कि कोई गारी आई कोई तो आएगा लेकिन वो गारी की sound कहीं और ही चली जाती है और ये चीज कहीं ना कहीं Elvis भाही की बेचनी को और भी ज़दा बढ़ा रही है जियां दोस्तो Elvis भाही इस समय अपनी मम्मी से मिलने के लिए काफी ज़दा excited है वो काफी emotional भी हो रखे हैं फोटोज को देखकर आईडिया लगा सकते हैं कि कि इस समय वो कितने ज़दा emotional है फिलाल दोस्तों आपका क्या है कहना इस पूरे मुद्दे को लेकर अपनी राए हमें comment में बताएं यदि आप भी Elvis शादो और फुकरा इंसान के fans हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें